ओमो नमाहिस्वाय दोस्तों सिंग राशी वेले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत थे इस वडियो में हम आपको बताने बले हैं सूर्य पुत्र कर्मफल दाता सनिदेव वर्तमान समय में कुम राशी में गोचर कर रहे हैं और ये 18 अगस्त से ही पूर्वा भाद्रपद यानि गुरु के नक्षत्र में भी चल ले हैं तो ऐसे में सिंग राशी वेले जात्कों के जिवन में सनि कैसा प्रभाव देने वली हैं 14 सितंबर 2024 से लेकर 3 अक्टूबर 2024 तक सनि पूर्वा भाद्रपद में रहेंगे उसके पश्याद ये नक्षत्र परिवर्तित करने वली हैं तो ये जो सम्यावधी रहने वली है इसमें आपके जिवन में किन किनी छेत्रों में सनि साकरात्मक बदलाव निर्मित करने वले हैं और कहां पर सिंग राशी वेले जात्कों को सावधान भी रहना है चुकि देव गुरु ब्रहश्पति जो हैं उनकी अवस्था वर्तमान में आपके कुंडले में बहुत हिस गोचर में सरेश्ट हैं और गुरु ब्रहस्पति आपके कुंडले में योग कारक ग्रह माने जाते हैं तो ऐसे में सनी आपके जिवन में क्या परिनाम देने वले हैं। तो सिंग रासी वेले जातकों सनीदेव के बारे में अगर आपको जानकरी दिया जाए। लेकि सनीदेव को जोति सास्तर में ततकाल रिजल्ट देने बला ग्रह नहीं माना जाता। सनीदेव धाई वर्ष तक एक रासी में ब्रहमण करते हैं। इसलिए सनीदेव जीवन में जब भी इनका प्रभाव चलने लगता है या प्रभाव देने लगते हैं। एक निश्चिस सम्यावधी के पश्चाद सनिदेव का काफी लंबे समय के लिए प्रभावव जीवन में आता है और उसमें सनिदेव अगर कश्च देने लगते हैं तो कई प्रकार की समस्याई होती है और जीवन में सुख देने लगते हैं तो कई सुखों को भी सनिदेते हैं यहाँ पर हम आपको बता देना चाहते हैं कि सिंग रासी वेले जातकों सनिदेव प्रकिती में संतुलन बनाने वेले ग्रह माने जाते हैं इसको अब ऐसा भी हम बोल सकते हैं कि अगर कोई वेक्ती गलत कर रहा है उसका रिजल्ट उसे जिस प्रकार वरतमान के न्याले में उसका रिजल्ट उससे तुरंत नहीं मिलेगा कुछ समय के पश्चात मिलेगा उसी प्रकार किसी भी वेक्ती के बुरे कर्मों का रिजल्ट य कर्मठ बनाते हैं यही सनी अगर कुंडले में पीडित हो जाते हैं खराब होते हैं और विक्ति के कर्म भी खराब हो तो कही असाद बिमारियां चलती है जैसे लकवा की समस्या पेट दर्द कैंसर मानसिक अवसाद सनी के दुस्प्रभाव से मिलता है सनी पीडित हो तो भवन में आग लग जाती है जो धन होता है विक्ति के पास जो पैसा रखा हुआ होता है वो किसी प्रकार से नश्ट हो जाता है या तो बिमारी में नश्ट होता है या वो चोरी हो जाता है तो इस प्रकार से सनी देव का गुरा प्रभाव इनकी महादसा या धहिया या सड़े साते में आने के बाद मिलता है तो यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि आपके जीवन में अपसनी कैसा प्रभाव यहाँ पर आपको इस नक्षेत्र में मौजुद होकर आपको दे सकते हैं सिंगरासी बेले जात्कों जानकारी जो है वो आपके चंडरासी के उपर प्रभावी है आप लोग इसे इसी आधार पर दखें तो सिंग रासी बेले जातकों सनीदेव 14 सिप्टमबर को आपके सबतम घर में रहेंगे और 14 सिप्टमबर से लेकर पूर्वा भाद रिपद नक्षत्र में ये 3 अक्टूबर तक आपके सबतम घर में ही इसी नक्षत्र में रहने वाले हैं तीसरी द्रिष्टी आपके भागे भाव पर जाने वाली है सात्वी द्रिष्टी जो है वो आपके रासी के उपर पड़ेगी और इनकी दसम द्रिष्टी जो है वो आपके रासी के सुख भाव पर जाने वाली है यहाँ पर सिंग रासी वेल जात्कों के जिवन में गुरू के नक्षत्र में प्रभावी सनी, कई बदलाव आपके जिवन में करने वले हैं सबसे पहले तो हम आपको वता देना चाहते हैं कि जिन जात्कों का जुड़ाव सिक्षा के छेत्र में है एजुकेशन फिल्ड में जुड़े वे जात्कों के लिए यहां पर सुभता मिलने वली है यदि आप इस समयावदी में किसी भी प्रकार के परिक्षा प्रतियोगता की तैरी कर रहे हैं तो इस समयावदी में परिक्षा प्रत्योगता में भी सुभता का योग बनने ब़ला है। इस समयावदी में हम आपको पतादन दिना चाहते हैं कि सनी आपके केंद्र में विराजित हैं। ऐसे में सिंगरासी वेले जातकों के जिबन में सप्तम घर में मौजूद सनी, आपके जिबन में कर्म छेतर के मामले में इस्टेगल भी देने बले हैं। कर वेठने से बचना चाहिए। के लिए समय जादा बेतर नहीं है, तो ऐसे में निवेश से भी आपको जिबन में बचना होगा। इसके लिए धन का सोच विचार कर वियए भी आपको इस समय वधी में करना है। और यहाँ पर हम आपको यह भी बता देना चाहते हैं कि सनी देव आपके सप्तम घर में विराजित हैं और वक्री हैं। तो इस समय वधी में जो जातक किसी भी प्रकार के मुकदमी बजी जैसे विशियों में यदि आपका जुडाब है और आपका मुद्दा अगर साकरात्मक है और किसी प्रकार के कोड के चहरी जैसे विशियों में यदि आप सुभता चाहते हैं उसमें आपको सुभता मिल सकत सब्तम घर में वक्रिशनी का प्रभाव आपके जिवन में वयवाहिक संबंधों में सभल कर चलने की सला दे रहा है सिंग रासी के जो भी जाता की सम्यावधि में साधी सुधा है उन जातकों को पार्टनर के साथ तालमेल अच्छी तरह से बठा कर चलने की आप सकता रहने वल बिवाद निर्मित करने से वचना चाहिए ऐसे में सिंग रासी वेले जातकों को इस सम्यावधि में देखे छोटे छोले पलों का आपको विशेश रूप से इंज्वाई करना चाहिए छोटे छोटे पलों को यदि आप सेलिबरेट करते हैं तो इस्तथी वहतर रहने वली ह यहाँ पर हम आपको बता देना चाहते हैं कि सनी महराज आपके प्रथम घर में द्रिश्टी डालने वली हैं तो जो भी जातक सिंग रासी वेले जातक हैं उनको अपनी जीवन में बेकार की वातों को लेकर यदि आप चलते हैं तो आपको बुरा प्रभाव मिलने वला है ऐसे में मांसिक नेगेटिविटी से भी आपको जीवन में बचना चाहिए इस समयावधी में आपको अपनी जीवन में साकरात्मग व्यक्तिप्त्य के लोगों के साथ ही रहना चाहिए अगर आप नाकरात्मग वातावरण में रहने का प्रयास करते हैं या नाकरात्मग व्यक्तिप्त्य के लोगों के साथ भी आपका समय बीत रहा है तो ना केवल आपकी छमताएं प्रभावित होने वली है बलकि आप अपने जीवन में बड़े लक्ष से भी आसानी से धिरे- तो इस प्रकार का मिला जुला प्रभाव आपके जीवन में सनिदेव सब्तमगर में विराजित होकर आपको देने वले हैं अगर सिंगरासी बेले जातकों को धार्मेक उपायों की जानकारी दिया जाये तो सिंगरासी बेले जातकों इस समय बढ़ी में आपको विशेश रूप से सुन्दर कांड या हनुमान चलिशा का पाठ करना जीवन में सुब्ता दिने वला है और इस सम्याब दे में सनी देव से जुड़ी हुई चीजों का दान करना भी आपके जीवन में सुभ रहेगा अगर आप सनी वार के दिन सनी की होरा में काली चीजों का दान करते हैं काला शर्ट, काला चाता, काला जूता, बादाम इन में से किसी भी चीज कादान जरूरत मंद लोगों में यदियाब करते हैं तो आपके जीवन में सुवता मिलने वाली है साल 2024 के सभी महिने आपके जीवन में अच्छी अवस्था का निरधारन करे इसी कामनाओं के साथ मैं अपने वाड़ी को विराम देता हूँ ओम नमा स्वाइब